हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं current अफेयर की, जो कि Railway NTPC में पूछे जाने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला question. केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई योजना का क्या नाम है जो लाभार्थियों को देश के किसी भी राशन की दुकान से सब्सिडी वाले खाद्यान्न खरीदने की अनुमति देती है? ऑप्शन है वन नेशन वन कार्ड, एक राशन एक राष्ट्र, राष्ट्र के माध्यम से एक राशन कार्ड, एक राष्ट्र एक राशन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है वन नेशन वन कार्ड। इसके बारे में भी जान लीजिए कि केंद्र सरकार की वन नेशन वन का वन राशन कार्ड की महत्वाकांक्षी परियोजनाओं जिसके तहत लाभार्थी देश में किसी भी राशन की दुकान से सब्सिडी वाले खाद्यान्न खरीद सकते हैं। नेक्स्ट question है कि किस वर्ष तक one nation one ration card योजना भारत में उपयोगकर्ताओं के लिए उपलब्ध होगी? ऑप्शन है जून 2020, 1 जुलाई 2020, 1 दिसंबर 2019, 1 अप्रैल 2020 या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका इसका राइट आंसर होगा 1 जुलाई 2020। इसकी क्या क्या योजना है आइए देखते हैं। केंद्र सरकार की one nation one ration card की महत्वाकांक्षी परियोजना है जिसके तहत लाभार्थी 1 जुलाई 2020 से देश के किसी भी राशन कार्ड से सब्सिडी वाला खाद्यान्न खरीद सकता है। समय सीमा केंद्र ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों प्रदेशों को 30 जून 2020 तक राशन की दुकानों में पॉइंट ऑफ सेल मतलब पीओएस मशीनों का उपयोग करने के लिए और इस योजना को लागू करने के लिए तक का समय दिया है। वर्तमान स्थिति देश भर में 77% राशन की दुकानों में पोस मशीनें हैं। इंदौर, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान, तेलंगाना और त्रिपुरा ऐसे राज्य हैं जो पहले से ही सार्वजनिक वितरण प्रणाली providing portability of public distribution system यानी पीडीएस की सहायता प्रदान कर रहे हैं। नेक्स्ट question है जी ट्वेंटी समिट 2019 कहाँ शुरू किया गया था? ऑप्शन है रियाद जो कि सऊदी अरब में है। सेकंड ऑप्शन है ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना में है, ओसाका जापान, बीजिंग चीन, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर होगा ओसाका जापान।
तो इनके बारे में थोड़ा जान लीजिए कि जी ट्वेंटी को बोलते हैं हम लोग ग्रुप ऑफ ट्वेंटी समिट 2019 28 से 29 जून 2019 को जापान के ओसाका स्थित अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी केंद्र में आयोजित किया गया था। यह जी ट्वेंटी यह जी ट्वेंटी की चौदहवीं बैठक थी। दो हज़ार अठारह दो हज़ार बीस शिखर सम्मेलन ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में आयोजित किया गया था। 2020 से 2020 जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन सऊदी अरब के रियाद शहर में आयोजित किया जाएगा। Kansai international airport, Kansai international हवाई अड्डा कहाँ पे है? तो ओसाका जापान में है। ये जी ट्वेंटी में कौन कौन से सदस्य हैं? तो सबसे पहले है Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, European Union, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, South Korea, Turkey, United Kingdom, United State. तो ये बीस देश हैं जो कि डी जी ट्वेंटी ग्रुप में शामिल है। अब नेक्स्ट question की बात करते हैं, किन दो देशों ने जी ट्वेंटी मीट के दौरान 2025 तक द्विपक्षीय व्यापार के लिए महत्वाकांक्षी 50 मिलियन डॉलर का लक्ष्य रखा है? तो पहला है भारत और चीन, भारत और जापान, भारत और इंडोनेशिया, भारत और रूस और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है भारत और इंडोनेशिया। तो इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। भारत और इंडोनेशिया ने 2025 तक द्विपक्षीय व्यापार के लिए महत्वाकांक्षी डॉलर का लक्ष्य निर्धारित किया किया क्योंकि पीएम और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो ने अर्थव्यवस्था, रक्षा और समुद्री सुरक्षा सहित कई प्रमुख क्षेत्रों में सहयोग को गहरा करने के तरीकों पर चर्चा की। करेंसी है इंडोनेशिया रुपया, कैपिटल है इसका जाकार्ता। नेक्स्ट question है, 2018 के अंत तक स्विस बैंक के साथ अपने नागरिकों द्वारा रखे गए धान धन के संदर्भ में भारत को किस स्थान पर रखा गया था? तो इसका ऑप्शन ऑप्शन है तिहत्तरवां, चौहत्तरवां, सेवन पचहत्तरवां जिसको कि सेवेंटी फाइव बोलते हैं, छिहत्तरवां, सेवेंटी सिक्स्थ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौहत्तरवां। इसके बारे में भी थोड़ा जान लीजिए कि Swiss national bank S N B जिसको बोलते हैं द्वारा संकलित वार्षिक बैंकिंग सांख्यिकी रिपोर्ट के अनुसार 2018 के अंत तक स्विस बैंक के साथ अपने नागरिकों द्वारा लगाए गए धन के मामले में भारत चौहत्तरवें स्थान पर खिसक गया है। अधिकतम होल्डिंग्स के साथ ब्रिटेन यूनाइटेड किंगडम सूची में शीर्ष स्थान पर रहा। दो दशकों में भारत की होल्डिंग 2018 में लगभग 6 परसेंट गिरकर 955 मिलियन स्विस बैंक लगभग सड़सठ सत्तावन करोड़ एक दूसरे स्तर पर आ गई। स्विस नेशनल बैंक का मुख्यालय बर्न और ज्यूरिख। नेक्स्ट question है, उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम बताइए जिसके लिए भारत ने रूस के साथ लगभग 200 करोड़ रुपए के अधिग्रहण समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो आपका ऑप्शन है बम्बर, देहलवी, स्ट्रम अटाका, माम्बा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है स्ट्रम अटका। तो इसके बारे में कुछ तथ्य है कि 30 जून 2019 को भारत सरकार ने रूस के साथ Storm Ataka anti tank missile के अधिग्रहण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर हस्ताक्षर किया। यह सौदा लगभग 200 करोड़ रुपए का है। यह एम आई थर्टी फाइव हमले के हेलीकॉप्टरों को दुश्मन के टैंक और अन्य बख्तरबंद तत्वों को बाहर करने के लिए एक अतिरिक्त क्षमता देगा। आपातकालीन क्लोज के तहत इस सौदे पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिसके परिणामस्वरूप मिसाइल अनुबंध पर हस्ताक्षर के तीन महीने के भीतर वितरित की जाएगी। एम आई थर्टी फाइव ये आई ए एफ भारतीय वायुसेना के मौजूदा हमले के हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर हैं, जिनको अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका से अधिग्रहित की जा रही अपाची गनशिप में बदला जाना है, अपाचे में बदला जाना है। नेक्स्ट question है कि हाल ही में किस देश ने पनडुब्बी में प्रक्षेपित बैलिस्टिक मिसाइल एस एल बी एम जिन्हें बोला जाता है J L thirteen J L three का परीक्षण किया है? तो किस देश में किया है? रूस में, चाइना में, श्रीलंका में, जापान में। तो इसका राइट आंसर है चीन में। तो पनडुब्बी का प्रक्षेपित बैलिस्टिक मिसाइल कहाँ परीक्षण किया गया है? चीन में। जून दो उनतीस जून 2019 को चीन ने अपने नवीनतम पनडुब्बी launch list launch ballistic missile जे एल थ्री का परीक्षण किया है। जे एल थ्री में लगभग चौदह हज़ार किलोमीटर की रेंज होने की संभावना है, जिसमें तीस स्वतंत्र परमाणु हथियार ले जाने की क्षमता है। यह उच्च सटीकता के साथ दूर तक लक्ष्य तक पहुंचने की उम्मीद करता है और चीन की वर्तमान S L B M S A पनडुब्बी द्वारा लॉन्च की की गई बैलिस्टिक मिसाइल की तुलना में अधिक वॉरहेड ले जाने में सक्षम है। जो बैलिस्टिक मिसाइल है जो पनडुब्बियों से लॉन्च होने में सक्षम है। नेक्स्ट question है, छब्बीसवीं एशियाई जूनियर व्यक्तिगत स्क्वैश चैंपियनशिप 2019 कहाँ आयोजित की गई थी? आपका ऑप्शन है मकाओ चीन में, Tokyo Japan, Kuala Lumpur Malaysia, Moscow रूस, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है मकाओ चीन में। मकाओ चीन में छब्बीसवीं एशियाई जूनियर व्यक्तिगत स्क्वैश चैंपियनशिप 2019 आयोजित की गई थी। इसका आयोजन मकाओ स्क्वैश एसोसिएशन द्वारा किया गया था। नेक्स्ट question है 2019 ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? ऑप्शन है Lewis Hamilton, Sebastian Vettel, Max Verstappen, Valtteri Bottas, इनमें से कोई नहीं। तो 2019 का ग्रैंड प्रिक्स जीता है मैक्स वर्स्टपेन ने जीता है। रेडबुल रेडबुल के मैक्स वर्स्टपेन बेल्जियम के हैं जो ने फेरारी के चार्ल्स लेक्लर्क को हराया और 2019 का ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स जीता। नेक्स्ट question है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस 2019 का विषम विषय क्या था? चिकित्सा का विषय क्या था? यानी कि आपको थीम बताना है नेशनल डॉक्टर्स डे का 2019 का क्या था? थीम है डॉक्टरों के खिलाफ हिंसा और नैदानिक स्थापना के लिए जीरो टॉलरेंस। नेक्स्ट है अभी भी मजबूत खड़े, स्टिल स्टैंडिंग स्ट्रांग, आवाज़ उठाना, लिफ्टिंग अप वॉइसेस, भविष्य को एक साथ बढ़ने दें, let's grow the future together, या फिर इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर होगा एक नंबर ऑप्शन जो है डॉक्टरों के खिलाफ हिंसा और नैदानिक स्थापना के लिए जीरो टॉलरेंस, जो कि 1 जुलाई 2019 को भारत सरकार की दूसरी वर्षगांठ मनाई गई थी। राष्ट्रीय डॉक्टर दिवस 1 जुलाई 2019 को पूरे भारत में मनाया गया। नेशनल डॉक्टर्स डे कब मनाया गया? 1 जुलाई को। इसका उद्देश्य डॉक्टरों के महत्व और हमारे जीवन में उनके दिन प्रतिदिन महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस 2019 का विषय डॉक्टरों के खिलाफ हिंसा और नैदानिक स्थापना के लिए जीरो टॉलरेंस है। यह दिन भारत के सबसे प्रसिद्ध चिकित्सक doctor Bidhan Chandra Roy, doctor B C Roy जिन्हें कहते हैं, उन्हीं के जयंती और पुण्यतिथि का प्रतीक है। बी सी रॉय का जन्म 1 जुलाई अठारह को हुआ था। उन्होंने 1928 में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के गठन और medical council of India MCI के गठन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। I hope आपको ये question समझ में आ गया होगा कि डॉक्टर्स डे डॉक्टर्स डे कब मनाया जाता है, तो उन्हीं के बारे में यह कुछ तथ्य था।
अब नेक्स्ट।
question की बात करते हैं। ये है question, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक इंडियन ओवरसीज बैंक यानी कि आईओबी के प्रबंध निदेशक एमडी बोलते हैं english में, और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में किसे रूप किसे नियुक्त किया गया था? यानी कि इंडियन ओवरसीज बैंक का एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया था, आपको ये बताना है। तो ऑप्शन है Ajay Kumar Srivastava, Karnam Shekhar, T S A Ranganathan, K Swaminathan या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका इस question का आंसर होगा कर्णम शेखर। एक जुलाई 2019 को चेन्नई स्थित सार्वजनिक क्षेत्र में bank Indian Overseas Bank IOB ने कर्णम शेखर को अपना नया प्रबंधक प्रबंध निदेशक एमडी और मुख्य अधिकारी कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया है। उन्होंने आर सुब्रमण्यम कुमार की जगह ली। किसकी जगह ली थी? आर सुब्रमण्यम कुमार की जगह ली थी। इस नियुक्ति से पहले वह देना बैंक के एमडी और सीईओ थे। इनके पहले आईओबी के पहले देना बैंक के एमडी और सीईओ रह चुके थे।
वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।